हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। आज अपन बात करते हैं जीरे में तीसरे पानी के दौरान दी जाने वाली खाद के साथ किन किन चीज़ों का यूज करना चाहिए, जिसके कारण जीरे में उत्पादन में उत्पादन ज़्यादा और बढ़ोतरी देखने को मिले। यह जानकारी आपको हम अनुभव के माध्यम से दी जा रही है। लगातार पाँच सालों से हमारा अनुभव है कि जीरे में इन इन चीज़ों का उपयोग करने से जीरे में शानदार रिजल्ट देखने को मिलेगा। एक हेक्टर के हिसाब से बात करें तो आपको सर्वप्रथम एक हेक्टर के हिसाब से एक यूरिया का बैग यानी पचास के जी यूरिया लेना होता है। एक हेक्टर के हिसाब से आपको आठ से दस के जी जिंक का यूज करना होता है। जिंक सल्फेट जो आता है, जिसके कारण जीरे में संपूर्ण पोषक तत्वों की पूर्ति हो सके, जिसके कारण जीरे में काफ़ी शानदार बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। और उसके बाद आपको आठ से दस के जी सल्फर लेनी होती है। सल्फर आपको अस्सी डब्ल्यू डी जी में मिले या नाइनटीन डब्ल्यू डी जी मिले, दोनों में किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। आठ से दस के जी सल्फर का यूज़ आपको प्रत्येक हेक्टर के हिसाब से करना होता है। उसके बाद आपको दस के जी गंधक स्वर्ण जो जीरे में रातिया या सासिया रोग होता है उसके निवारण के लिए होता है, और इस इनसे जीरे में काफ़ी गर्मी देखने को मिलती है, जिसके कारण जीरे में काफ़ी सही बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। तो सर्वप्रथम आपको एक बैग यूरिया और जिंक, सल्फर और गंधक स्वर्ण। उसके बाद आपको एक जो एकतारा नाम का एक दवा आती है, जिसके अंदर जीरे में मोयला नामक जो जीव पैदा होता है, उसके लिए आपको एकतारा के अलावा अन्य दवा का भी यूज कर सकते हैं, जो आपको यूरिया के साथ मिलाकर डालनी होती है। और अन्य फंगिसाइड की बात करें तो आप जीरे की रक्षा के लिए जो रोगों रोगों से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता है उसको बढ़ाने के लिए जीरे में आपको कोई भी फंगिसाइड का यूज कर सकते हैं, जिसमें आपको सौंफ या मैनकोजेब नामक एम पैंतालीस दवा आती है, उनका यूज़ कर सकते हैं। या अन्य किसी नामक कंपनी की दवा हो जिसमें अंदर आपको कार्बनडाजिम बारह परसेंट और मैनकोजेब तिरसठ परसेंट घुलनशील चूर्ण होता है, जिसका यूज़ करना होता है। उसके लिए आपको जीरे में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, जिसके कारण जीरे में हल्के रोग हो से रोग जीरा खुद लड़े और जीरे का पौधा काफ़ी मजबूत देखने को मिला, जो उसके अंदर काफ़ी शानदार बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और उसका उत्पादन भी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसके लिए आपको सर्वप्रथम सौंफ का यूज़ करना होता है। साफ नामक दवा आती है जो यूपीएल की आती है, उसका शानदार रिजल्ट देखने को मिलता है। इसके अलावा अन्य आपको मैनकोजेब एम पैंतालीस नामक दवा आती है, उसका भी यूज़ कर सकते हैं। यह दवा आपको 500 ग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से लेनी होती है। यदि आपकी ज़मीन हल्की कठोर नज़र आती है तो इसके लिए आपको ह्यूमिक एसिड का यूज भी कर सकते हैं, जिसके अंदर जीरे में जीरे की जड़ों का शानदार विकास देखने को मिलता है। इन संपूर्ण को आपको एक बैग यूरिया के अंदर मिलाकर आप प्रत्येक हेक्टेयर के संपूर्ण इलाके में शानदार और सही तरीके से आप बिखेर दें। हल्की सिंचाई यानी एक घंटे से लगाकर डेढ़ घंटे के मध्य जो भी सिंचाई होती है, एक घंटा या एक घंटा तीस मिनट के आसपास सिंचाई कर दें। उसके बाद पंद्रह दिनों तक कोई पानी ना दें।
जीरे के अंदर आपको शानदार रिजल्ट मिलेगा। पंद्रह दिन के बाद जो चतुर्थ चौथा पानी देते हैं उसके अंदर आपको शानदार रिजल्ट के लिए अन्य दवाइयों का यूज करना होता है। उसकी जानकारी आपको अगले वीडियो में दी जाएगी। तो हमारी मौसम तक राजस्थान DRT channel को सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर जरूर।